TARGET WITH ALOK के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी हिंदी साहित्यानुरागियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। एक सेंटेंस में अगर हम कहें कि जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई आ गई राम, इस गाने की पंक्ति से हम प्रारंभ करते हैं और संभवतः आप भी इसको समझ गए होंगे। आइए हम लोग पहले जो है बात करते हैं, काम की बात करते हैं, उसके बारे में मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताऊंगा भी। मैं आज हिंदी का आपको एक प्रकार से दर्शन करवाऊंगा, यानी कि आज हमारा जो होगा मैं प्रयास करूंगा कि हिंदी के बारे में आपको एक समझ बन जाए, हिंदी साहित्य के बारे में एक समझ बन जाए। तो हिंदी साहित्य को समझने के लिए हमको पहले शुरू से, यानी जो बातें हैं वह बेसिक स्तर से समझनी पड़ेगी। वैसे हमें नहीं कहते हैं कि आप नहीं जानते हैं, आप जानते हैं, लेकिन इसको अगर एक क्रमबद्ध तरीके से समझे तो शायद कुछ बेटर हो सकता है। तो आइए चलते हैं, यानी हम हिंदी साहित्य को थोड़ा सा समझते हैं कि कहां से प्रारंभ हुआ और कैसे हुआ। हालांकि मैं थोड़ा सा ये प्रारंभ जो है थोड़ा सा इसके पहले की वीडियो में बताया हूं, लेकिन थोड़ा ही बताया हूं, बाकी वहां मैं हिंदी साहित्य इतिहास की बात किया हूं। आज पूरा हम हिंदी साहित्य पर बात करेंगे। तो अगर हम भाषा के रूप में बात करें तो भाषा के रूप में सबसे पहले अगर आगमन होता है तो किसका होता है, आपको पता होगा वह किसका होता है, संस्कृत का होता है। किसका होता है? संस्कृत का होता है। यह तो पता ही है। यानी हम संस्कृत को देव भाषा कहते हैं, यानी संस्कृत हमारी बोली जा रही है, ये बात, ये बात चल रही है। संस्कृत से हम किसमें परिवर्तित हो रहे हैं, समय काल परिस्थितियों के आधार पर हमारा परिवर्तन हो रहा है। तो किसमें परिवर्तित हो रहे हैं? पाली में परिवर्तित हो रहे हैं। पाली से किसमें हम परिवर्तित हो रहे हैं? पाली से हम प्राकृत में परिवर्तित हो रहे हैं और प्राकृत से हम अपभ्रंश में परिवर्तित हो रहे हैं। अपभ्रंश से हम किसमें परिवर्तित हो रहे हैं? अपभ्रंश से हम हिंदी में परिवर्तित हो रहे हैं। यहां पर हम हिंदी यहां आ जा रही है। हालांकि अपभ्रंश के बाद अवहट्ट भी चलता है, ये पैरेलल ही चलता है, लेकिन कुछ विद्वानों का मानना है, कुछ का नहीं मानना है, उसके बारे में हम बात करेंगे।
तो अपभ्रंश से हम कहां पर? हिंदी पर आ गए। यहां थोड़ा सा समझने की बात यह है, मैं आपको हिंदी साहित्य पर लाना चाह रहा हूं। आप देखिएगा, संस्कृत का जो समय चलता है वह 1500 बीसी से चलता है, यानी 1500 ईसा पूर्व से चलता है। 1500 ईसा पूर्व से कब तक चलता है? 500 ईसा पूर्व तक चलता है। यह किसका कार्य चलता है? यह संस्कृत का काल चलता है। इसके बाद हम कहां पर आते हैं? पाली में आते हैं। और पाली का यहां पर जो समय चलता है वह 500 बीसी से, यानी 500 बीसी से लेकर के एक एडी तक चलता है। कितना? एक एडी तक चलता है, यानी एक ईस्वी तक चलता है। इसके बाद पुनः जो है हम एक ईस्वी से, यानी एक ईस्वी से लेकर 500 ईस्वी तक हम क्या, किस रूप में पढ़ते हैं? प्राकृत के रूप में पढ़ते हैं। और पुनः 500 ईस्वी से लेकर 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी तक हम किस रूप में पढ़ते हैं? अपभ्रंश के रूप में पढ़ते हैं। और अब यही पांच एक हजार ईस्वी आ गया, यहां पर 1000 ईस्वी से लेकर के और कहां तक, अब तक हम क्या पढ़ रहे हैं? अब तक हम हिंदी पढ़ रहे हैं। सारा मसला, जितना भी बातें हैं, जितनी भी बातें हैं, वो कहां पर आकर रुकी हैं? हिंदी पर आकर रुकी हैं। ये एक जो विभाजन है पूर्णतः 100% विभाजन नहीं है, लेकिन सत्यता के करीब है। अलग-अलग विद्वान अपने-अपने हिसाब से विभाजन किए हैं और समय को बताए हैं, लेकिन एक आसान विभाजन जो सत्यता के करीब में है, इसको माना जाता है। बात हम इसकी नहीं कर रहे हैं कि संस्कृत की नहीं कर रहे हैं, बात हम पाली प्राकृत अपभ्रंश की नहीं कर रहे हैं, बात हम कहां करेंगे? हिंदी की करेंगे। और यही हिंदी जहां पर हम हिंदी का आगमन होता है, यानी बताया जाता है 1000 ईस्वी से लेकर के, अब अलग-अलग विद्वान हैं, अलग-अलग रूप में मानते हैं। ये मैंने बताया कि ये 100% नहीं है कि 1000 से है। रामकुमार वर्मा का अलग विभाजन है, रामचंद्र शुक्ल का अलग विभाजन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का अलग विभाजन है, राहुल सांकृत्यायन का अलग है, यानी जो है श्याम सुंदर दास का अलग है, भिन्न भिन्न लोगों का अलग अलग विभाजन है, अलग अलग रूप में वो मानते हैं, परिवर्तन भी करते हैं। तो ओवरऑल जब हम देखेंगे तो यहां से 500 से लेकर के और 500 से लेकर 1000 अपभ्रंश, इसको अंतिम अवस्था रामचंद्र शुक्ल ने क्या प्राकृताभास हिंदी कह दिया है।
तो यहाँ पर यही एक हज़ार यही हिंदी को लेकर के हम क्या करते हैं? विभाजन करते हैं। अब इसी हिंदी को हम उठाते हैं, यानी यहाँ पर आप देखिए, मैं इसी हिंदी का विभाजन कर देता हूँ। ठीक है? आप बड़े ध्यान से आज समझिएगा, मैं ये चाहता हूँ कि एक आपका दर्शन हो जाए, पूरे हिंदी पर एक समझ बन जाए। कहाँ तक आज मैं कर पाता हूँ, ये अलग बात है, नहीं तो पुनः नेक्स्ट वीडियो में बात होगी, जहाँ तक चलेगा वहाँ तक चलेंगे। तो इस हिंदी के विभाजन को लेकर के हम जब यहाँ आते हैं तो अब यहाँ पर विद्वानों के मत आ जाते हैं। ठीक? अलग अलग मैंने बताया, विद्वान हैं और अपना अपना मत देते हैं। तो किसी ने कहा यह हिंदी को चार भागों में विभाजित कर दिया। कितने भागों में? चार भागों में इसी हिंदी को, यानी एक हज़ार से लेकर के अब तक, मान लीजिए रामचंद्र शुक्ल ने 900 वर्ष का इतिहास कहा है। मान लीजिए कि अब तक जो है हम पूरे हिंदी को चार भागों में विभाजन कर दिए। पहला जो हमारा विभाजन होता है उसे हम कहते हैं आदिकाल। आदिकाल कहते हैं। दूसरा जो हमारा विभाजन होता है आदिकाल, यहाँ पर इसको थोड़ा सा हम बीच में लिख देते हैं तो ये सही होगा। पहला हम आदिकाल करते हैं, आदिकाल का विभाजन हुआ, ठीक है। दूसरा हमारा जो विभाजन होता है वह भक्ति काल का होता है। आप आज केवल यह समझिए कि मैं उनके लिए हूँ कि जो हिंदी बिल्कुल जानते ही नहीं है, बेसिक स्तर पर नहीं जानते हैं। हालाँकि मैं जानता हूँ कि आप ग्रेजुएशन किए होंगे, आप बीएड किए हैं, तो आपको हिंदी आता है, लेकिन फिर भी अपना एक नैतिक कर्तव्य है जो सिस्टमाइज है उसको लेकर के चला जाए तो बेटर होता है और बेटर परफॉर्मेंस भी मिलता है। भक्ति काल है, भक्ति काल के बाद रीति काल आता है। ये मैं बात करूँगा आखिर नाम पड़ा तो क्यों पड़ा। रीति काल आता है और रीति काल के बाद आधुनिक काल आता है। रीति काल के बाद क्या आता है? आधुनिक काल आता है, ठीक है, आधुनिक काल। यानी हम कितने भागों में पूरे हिंदी को विभाजित कर दिए? चार भागों में। अब आपको सिर्फ करना क्या है, इसी चार भाग को पढ़ लेना है। जो हिंदी को हवा बना रहे हैं, वो हिंदी कुछ है नहीं। वह सब्जेक्ट कैसे इतना जो है गंभीर हो सकता है, कैसे इतना जो है आपको परेशान कर सकता है जिसमें हम जन्म लिए। केवल हमको सिस्टम नहीं पता है, केवल हमको यह नहीं पता है कि हम कैसे इसकी तैयारी करें। आप अभी देखिएगा, अभी तो मैं केवल लिख रहा हूं, अभी मैं प्रयास करूंगा। आदिकाल है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल, ये चार भागों में पूरे हिंदी साहित्य को विभाजित कर दिया गया है। ठीक है, अब यहां आदिकाल को जो समय चला, मैंने इसके पहले आपको बताया, क्या बताया कि हिंदी का आगमन कब हो रहा है, एक हजार ईस्वी से हो जा रहा है। यही तो मैंने यहां पर लिखा है, हिंदी का आगमन एक हजार ईस्वी से अब तक हुआ। तो यहां पर जो हिंदी यानी आदिकाल को अगर देखा जाए तो यह माना जा सकता है कि एक हजार से आदिकाल होगा, माना जा सकता है। ये अलग बात है कि भिन्न भिन्न विद्वान अलग अलग रूप में मानते हैं, तो हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल को और हजारी प्रसाद द्विवेदी को लेकर के चल रहे हैं, नामकरण को भी लेकर चल रहे हैं। यहां मैं नामकरण की बात नहीं करूंगा, केवल वैसे आपको बताता चलूंगा। आदिकाल जो है रामचंद्र शुक्ल ने 1050 संवत बताया है, संवत बताया है। 1050 संवत से 1375 संवत तक ये क्या चलता है, आदिकाल चलता है, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बताया है। जबकि 1000 से 14 तक हजारी प्रसाद द्विवेदी बताते हैं। तो यहां पर इसी अब करना क्या है, मुझे सन निकाल लेना है। तो सन कैसे आप निकालेंगे, इसी में से माइनस सत्तावन कर देंगे। तो माइनस यहां से जब सत्तावन करेंगे तो आपको यहां मिलेगा नौ सौ तिरानवे ईस्वी मिलेगा, और क्या मिलेगा यहां पर तेरह सौ अट्ठारह ईस्वी मिलेगा, यही तो मिलेगा। यानी अगर हम ये देखें कि जो एक हजार ईस्वी है तो नौ सौ तिरानवे ईस्वी से लेकर तेरह सौ अट्ठारह ईस्वी तक क्या चल रहा है, आपका आदिकाल चल रहा है। मैं यहां से लेकर अब तक का विभाजन कर रहा हूं। तो नौ सौ तिरानवे से ही हमारा क्या प्रारंभ हो जाता है, आदिकाल प्रारंभ हो जाता है। संवत में आएंगे तो दस सौ पचास संवत से प्रारंभ होता है। आप जिसमें चाहिए उसमें आप लिखिए, आपको संवत में लिखिए, माइनस सत्तावन कर देंगे तो आपको सन निकल जाएगा। ठीक है, अगर सन निकालना होगा माइनस सत्तावन संवत में से घटा दीजिएगा, आपको हो जाएगा। अब यहां पर देखिए, ये आदिकाल चला, इसके बाद क्या चला, भक्तिकाल चला। ठीक है, अब 1375 तक अगर भक्तिकाल चल रहा है तो 1375 से लेकर कहां तक, 1700 तक ये क्या चलेगा, ये संवत में सब मैं लिख रहा हूं, भक्तिकाल चलेगा।
और यहाँ से 1700 से लेकर के 1900 तक क्या चलता है? यह 1900 संवत तक क्या चलेगा? रीतिकाल चला। और आधुनिक काल 1900 से लेकर के अब तक चला। ये अब तक क्या हो रहा है? चल रहा है। मैं इसका भी विभाजन करूँगा, इसका भी विभाजन करूँगा, इसका भी करूँगा, इसका भी करूँगा। एक आपको दर्शन कराऊँगा आज। अब यहाँ पर बात यह होती है कि अगर ये आदिकाल है तो आदिकाल तो हजारी प्रसाद द्विवेदी देते हैं, नाम देते हैं। इसको रामचंद्र शुक्ल ने क्या नाम दिया? इसको वीर गाथा काल कहा। रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा? इसको वीर गाथा काल कहा। यानी वीर गाथा रामचंद्र शुक्ल कहते हैं। तो यहाँ वीर गाथा क्यों कहते हैं? आदिकाल क्यों कहा जाता है? सिद्ध सामंत काल क्यों कहा जाता है? बीज बपन काल क्यों कहा जाता है? संक्रमण काल क्यों कहा जाता है? वीर युग क्यों कहा जाता है? ये जब मैं आदिकाल पढ़ाऊँगा तब मैं बताऊँगा। आज मैं आपको थोड़ा सा इसका परिचय करा रहा हूँ। तो आदिकाल जो है, आदिकाल को वीर गाथा काल भी कहा जाता है। चाहे वीर गाथा काल कहिए या आप आदि काल कहिए या बीज बपन काल कहिए या जो कहिए। यहाँ ये चल कितने रहे हैं? दस सौ संबत, दस सौ पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक चल रहे हैं। तो अगर यहाँ पर ये चल रहा है तो इसी का हम क्या कर रहे हैं? विभाजन भी तो कर रहे हैं। इसी का हम क्या कर रहे हैं? विभाजन भी तो कर रहे हैं, यानी इस आदिकाल के अंतर्गत। यहाँ पर थोड़ा सा मैं अगले पेज पे आ जाता हूँ। अब यहाँ पर देखते हैं, यानी यहाँ पर जो ये आदिकाल चल रहा है, आदिकाल, अब ये आदिकाल में कौन-कौन से लोग आते हैं? क्या ऐसा है आदिकाल में? पढ़ना क्या पड़ेगा हमको, यह तो जानकारी होनी चाहिए। आदिकाल के अंतर्गत आप देखेंगे यहाँ एक आदिकाल में ही एक साहित्य चलता है, अपभ्रंश साहित्य चलता है। यह अपभ्रंश साहित्य है, चल रहा है। इसी के अंतर्गत यानी हम किस पर अगर साहित्य की विचारधारा, अलग से विचारधारा के पर बात करें तो अपभ्रंश साहित्य चलता है। अगर हम अन्य की बात करें यानी स्वतंत्र ना हो उस पर बात करें तो पहला अगर हम देखें तो यहाँ पे अपभ्रंश साहित्य चलता है जिसमें तमाम विद्वान आते हैं, अभी मैं बताऊँगा। यहीं पर आपको इसके अतिरिक्त ये अलग है, इसी आदिकाल में आपके सिद्ध साहित्य आते हैं, सिद्ध साहित्य इसी आदिकाल में, या थोड़ा सा ऊपर करते हैं, इसी आदिकाल में क्या आते हैं?
नाथ साहित्य आता है। इसी आदिकाल में आपका जैन साहित्य आता है और इसी आदिकाल में आपको रासो साहित्य आता है। इसी आदिकाल में ही आपको फुटकल फुटकल साहित्य आता है या आपको लौकिक साहित्य आता है, इसी में आता है। हम यहां पर पढ़ेंगे, आदिकाल के अंतर्गत पढ़ेंगे। नाथ संप्रदाय को जान रहे हैं, आज जो मुख्यमंत्री हैं वो नाथ संप्रदाय के हैं, योगी आदित्यनाथ जी। इनको कनफटा भी कहा जाता है। आप देखेंगे कानों में कुंडल रहेगा हमेशा, कनफटा इनका होता। मैं सिद्धों के बारे में बताऊंगा, नाथों के बारे में, जैनों के रासों और फुटकल काव्य में इसको जैन को रास भी कहते हैं, रास साहित्य भी कहते हैं। यहां पर बात होगी। यहां पर आप जब देखेंगे तो अगर इनमें हम इसको थोड़ा सा हटाते हैं, अगर हम इसको देखते हैं कि यहां पर यही आदिकाल में, अभी मैं किसके अनुसार कौन से पहले कवि हुए ये सब की बात मैं नहीं कर रहा हूं। यहां पर आप यहीं पर अमीर खुसरो को पढ़ते हैं, इसी आदिकाल में किसको? अमीर खुसरो को पढ़ते हैं। अमीर खुसरो क्या व्यक्ति है, अमीर खुसरो क्या इन्होंने क्या बात कहा, चूमन तूतिए हिंदुम, इन्होंने क्या कहा है, चूमन तूतिए हिंदुम और रास्त पुरुषी, क्या बात है, चूमन तूतिए हिंदुम और रास पुरुषी जे मन हिंदुई पुरुषता नाच गोयम। ये आपके अमीर खुसरो जी कहते हैं, मैं हिंदुस्तान का तोता हूं, अगर मुझसे कुछ विशेष जानना चाहते हो तो तुम मुझसे हिंदी में बात करो, तो मैं कुछ तुमको अद्भुत बातें बताऊंगा। यह अमीर खुसरो है। इसी अमीर खुसरो को जिसने इन्होंने सितार का आविष्कार किया, वही अमीर खुसरो जो खड़ी बोली को यहां पर लाइए, यही अमीर खुसरो जो यहां पर आपको खुसरो की पहेलियां मिलती हैं, खुसरो की मुकरियां मिलती हैं, यहां पर सुखने मिलते हैं, गजलें मिलती हैं, यही अमीर खुसरो। हम इनको पढ़ेंगे, इसी अमीर खुसरो के बारे में डिटेल पढ़ेंगे, जन्म से लेकर मृत्यु तक पढ़ेंगे, सारी बातें पढ़ेंगे। इसके बाद हम यहीं पर आपको विद्यापति को पढ़ेंगे, विद्यापति को पढ़ेंगे, यहीं पर हम चंद्रबरदाई को पढ़ेंगे, चंद्रबरदाई को पढ़ेंगे। यहीं पर हम आपको मधुकर कवि को पढ़ेंगे, मधुकर कवि को पढ़ेंगे। इसी आदिकाल में ही हम पुष्प को पढ़ेंगे, पुष्पदंत को पढ़ेंगे। यहीं पर हम सरहपा को पढ़ेंगे, यहीं पर हम जोइंद को पढ़ेंगे, यहीं पर हम आपको देवसेन को पढ़ेंगे, यहीं पर हम हेमचंद्र को पढ़ेंगे। पढ़ेंगे ना, यहीं पर पढ़ा जाएगा। इनके बारे में विशेषता जानी जाएगी। अभी तो मैं बहुत सारे लोगों का नाम ही नहीं लिख रहा, यहीं पर पढ़ा जाएगा। आप देखेंगे कि ये सारे जो विद्वान हैं, सारे जो रचनाकार हैं, क्या लिखे हैं और उसमें क्या हुआ है, वर्णन क्या है, क्वेश्चन कहां से पूछा जाता है, आसानी से समझाया जाएगा, आसानी से बात किया जाएगा। कोई ऐसा तो है नहीं कि बस बटन दबाएं तो हो जाएगा, साथ रहेंगे, साथ देना पड़ेगा आपको। तो यहां पर हम आदिकाल के अंतर्गत पढ़ेंगे, इनकी रचनाओं को पढ़ेंगे, रचनाओं की खासियत को पढ़ेंगे। यहीं पर विद्यापति की पदावली पढ़ेंगे, कीर्तिलता को पढ़ेंगे, कीर्ति पताका को पढ़ेंगे, क्यों लिखा गया और कौन सी नहीं आई है अभी। विद्यापति को मैथिल कोकिल कहा गया है तो कहां पर कहा गया है, अन्य उपनाम क्या हैं, सारी चीजें डिटेल से पढ़ा जाएगा, यहां पर बात किया जाएगा। इसके बाद से ये तो हम आदिकाल के अंतर्गत पढ़ते हैं, सिद्ध पढ़ते हैं, मैंने बताया नाथ जैन, सबको पढ़ेंगे। इसी के बाद से, और ये कब तक पढ़ेंगे, पुनः आपको याद दिला रहा हूं, 1050 संवत से लेकर के 1375 संवत के बीच पढ़ेंगे, इसके बीच पढ़ेंगे। अब पुनः अगर मैं आपको चलूं, ये जो हमारा आदिकाल है या वीर गाथा काल है, इसको हम लोग देखेंगे। यहां पर क्या खोज हुआ है, वह जो है रोचक है, रोचक है, पढ़ा जाएगा तो इंटरेस्ट आ जाएगा। इसमें बहुत सारे लोग मैंने देखा है कि आदिकाल से प्रारंभ ही नहीं करते हैं। बहुत सारे लोग इसको तो हौवा बना दिए हैं कि ये तो हिंदी पूछिए मत, हिंदी को अन्यथा मत लेना, हिंदी को इतना आसान मत जानना। अरे क्यों नहीं जाने, जिसमें हम जन्म लिए हैं तो क्यों नहीं जाने, जिसको हम बोलते हैं प्रतिदिन, क्या इंग्लिश को हम जाने? हिंदी को मैं हौवा जानू, इंग्लिश को आसान जानू, और किसको जानू? साइंस को आसान जानू, किसको आसान जानू? जिसमें हम बोल रहे हैं, जिसमें हम उठ रहे हैं, जिसमें हम स्वप्न देख रहे हैं, उसको आसान नहीं समझेंगे तो किसको समझेंगे? क्यों इतना कठिन बनाए हुए हैं?
किसी को मेरा अपना मानना है कि इतना भय मत, भयादोहन का सिद्धांत पर मत चलिए। अपनी काबिलियत अगर प्रस्तुत करिए, उसके बाद एडमिशन बच्चा अपने आप लेगा। हां, क्वालिटी दीजिए, क्वालिटी बेस में। अगर ये जो है आप इसको सिस्टमाइज, मैंने कहा ना कि कोई सिस्टमाइज अगर सिस्टम देख देख ले और इस सिस्टम से अगर करे तो अपने आप टॉप कर जाएगा जी। सिस्टम टीचिंग क्या है? टचिंग इज टीचिंग, सीधी सी बात है, और कुछ भी नहीं है। आइए अब ये मैं इस पर बात करूंगा। भक्ति काल पर आज ये देखते हैं, इसके बाद कहां पर हम आते हैं? भक्ति काल पर आते हैं। भक्ति काल क्या है? भक्ति काल में आप देखेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसको पूर्व मध्यकाल कहा है, इसको उत्तर मध्यकाल कहा है, इसको आधुनिक काल कहे हैं, तो यही रामचंद्र शुक्ल ने आपको यहां गद्य काल की संज्ञा दे देते हैं, उस पर हम बात करेंगे। भक्ति काल को भक्ति काल इन्होंने जब नाम दिया तो आज तक किसी की ऐसी हिम्मत नहीं हुई कि इस पर चैलेंज कर पावे। आदिकाल पे तो कर लेते हैं, आदिकाल के नाम अलग-अलग भी हो जाते हैं, लेकिन यहां पर जो रामचंद्र शुक्ल ने भक्तिकाल को दे दिया और जो अपना सूक्ष्म अध्ययन बताया है, जो अपनी हिंदी साहित्य के परख को यहां दर्शा दिया है, वो संभवतः अभी तक या आने वाली पीढ़ी कोई काट पावे। इसके आगे कुछ चला ही नहीं है। भक्तिकाल में इसके आगे कुछ बचा ही नहीं है। इन्होंने विभाजन किया, दो भागों में विभाजन किया, स्पष्ट तौर पर जानिए, चार भागों में विभाजन नहीं किया, मुख्य दो भागों में विभाजन किया है। किसमें? निर्गुण और सगुण में। किसमें किया है? निर्गुण और सगुण में किया है। हम निर्गुण और सगुण की बात करते हैं, मात्र दो भागों में। अब यह अलग बात है कि पुनः निर्गुण को विभाजन किया, पुनः सगुण को विभाजन किया, ये अलग चीज है। तो अगर दो ऑप्शन है, मुख्यतः पूछा है तो दो, नहीं तो सामान्य रूप में पूछा है तो चार भाग विभाजन है। मैं डिटेल करूंगा। तो यहां पर अगर हम देखें, इस भक्तिकाल पर देखें, भक्तिकाल, भक्तिकाल को अगर देखें तो भक्तिकाल कब से कब चल रहा है? 1375 से लेकर के 1700 तक चल रहा है। गुलाब राय लिखते हैं, उनका स्टेटमेंट बहुत ही बेहतरीन स्टेटमेंट है। मुझे लगा चूंकि सभी लोग बड़े हैं, ग्रियर्सन भी बड़े हैं, इरफान हबीब भी हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल तो हैं, मुक्तिबोध भी हैं, सब लोग अपने अपने आधार पर स्टेटमेंट देते हैं, कहते हैं आखिर क्यों उत्पत्ति हुआ। जॉर्ज ग्रियर्सन ने तो भक्तिकाल को स्वर्णकाल की संज्ञा दे दिया है।
उत्पत्ति के बारे में हला थोड़ा सा इनका निगेशन रहा है, लेकिन भक्ति काल को आप देखेंगे, गुलाब चंद्र राय ने कह क्या दिया कि निराशा की स्थिति में व्यक्ति के पास दो ही विकल्प होते हैं, आप स्वयं अनुभव करिएगा। निराशा की स्थिति में व्यक्ति के पास दो ही विकल्प होते हैं। पहला विकल्प होता है या तो अपने आप को व्यभिचार में या अपने आप को गलत प्रवृत्तियों में लगा दे, ऐसा हो सकता है। यानी आपके पास दो ही मार्ग हैं अगर निराश होते हैं तो, या तो कुप्रथा कुव्यवस्था का शिकार हो जाइए, आप शराब पीने लगिए, आप मांस मदिरा अन्य जितने भी कुकृत्य हैं वो करने लगिए, या तो यह विकल्प चुनिए, और नहीं तो दूसरा विकल्प है कि आप धर्म का सहारा लीजिए, आप भक्ति का सहारा लीजिए, आप अपने इष्ट का सहारा लीजिए, आप अपने आराध्य का सहारा लीजिए, इसका सहारा लीजिए। तो भारतीयों ने इसको चुना। जब हम आदिकाल का समापन होता है तो हमारे पास निराशा की स्थिति आ जाती है, कोई विकल्प नहीं बचता है। और निराशा आती है या नहीं आती है तो मैं बाद में आपको बात करूंगा, कैसे आती है और कैसे नहीं आती है। आर्थिक स्थिति कमजोर होती है या निराशा की स्थिति आती है या आक्रमण होते हैं, क्या होता है तो हम बाद में बात करेंगे। लेकिन यहां पर हम कुव्यवस्था को नहीं चुने, यहां पर हम जो है व्यभिचार को नहीं अपनाए, मांस मदिरा को नहीं अपनाए, सुरा सुंदरी को नहीं अपनाए, हमने इसका सहारा लिया। आज भी अगर आप कभी निराश, मैंने बहुतों लोगों को देखा है, आप कभी दुख में होते हैं, आपके साथ कोई अनहोनी घटना घट जाती है, बहुत सारे ऐसे हमारे जो जानने वाले मैं बहुत देखता हूं, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं, कोई रिजल्ट आता है निगेटिव आ जाता है, तो क्या करते हैं, उसी दिन लेकर के बैठ जाते हैं, आज मुझे गम है, पीता हूं गम भुलाने को, तेरी याद भुलाने को, ऐसा कुछ है। तो ये, और वहीं पर एक व्यक्ति है जो जाता है ईश्वर के दरवाजे पर जाता है, अपने इष्ट के दरवाजे पर जाता है और कहता है कि मैंने क्या गलती किया कि मेरा नहीं हुआ। बिना पैसा खर्च किए अपनी बातों को जा करके उस ऐसे अमूर्त के सामने जिसमें प्राण नहीं है, चेतना नहीं है, फिर भी हम चेतन होकर के, हमारे पास प्राण है, दिमाग है, सब कुछ है, यह जाके एक ऐसी मूर्ति के सामने अपनी व्यथा को कह देते हैं और हम मन अपना हल्का कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी आस्था है।
हम कुप्रथाओं पर कुप्रवृत्तियों को नहीं पकड़े और पुनः अगले दिन हम तरोताजा हो जाते हैं। अपनी बातें हम जब कह लेते हैं, हमारे साथ होता है, मानते हैं कि जो होगा वो सब कुछ अच्छा होगा। हमको पुनः विश्वास होता है, हम आकर लग जाते हैं, लेकिन यहाँ तो पैसा भी गया, यानी धन भी गया, आपका धर्म भी गया। अगर नैतिक चारित्रिक और रूप से पतन हो जाता है तो भी चला गया, फिर कोई उठाने वाला नहीं है, यहाँ तो बचा रहा, तो हमारे बचे रहे। और क्यों ना ही भक्ति काल कहा जाए, अब नहीं कहा जाएगा तो कब कहा जाएगा? कौन यहाँ नहीं आया है, कौन आपको नहीं मिला है? तो रामचंद्र शुक्ल ने इसका इनको विभाजन कर दिया है। इस भक्तिकाल का, यानी 1375 से 1700 के बीच में इन्होंने कहा दो भागों में किसको विभाजन कर दिया, भक्तिकाल को विभाजन किया है। यानी अगर हम भक्तिकाल का विभाजन करें तो यहाँ पर दो भागों में विभाजन होता है। पहला विभाजन हमारा निर्गुण निर्गुण भक्ति शाखा होती है, निर्गुण में होता है। और दूसरा हमारा जो विभाजन होता है वह क्या होता है, सगुण में होता है, सगुण भक्ति शाखा में होती है। यहाँ पर निर्गुण और सगुण नाम क्यों पड़ा ये तो बताएँगे ही बताएँगे। यहाँ पर पहले देखा जाए इस निर्गुण को भी इन्होंने सूक्ष्म अध्ययन कर दिया। यहाँ पर कहा एक है ज्ञानाश्रयी शाखा है, इन्होंने क्या क्या कहा, यहाँ पर देखते हैं। एक को कहा यह ज्ञानाश्रयी शाखा है, ज्ञान का आश्रय लेने वाली ऐसी शाखा जो ज्ञान का आश्रय लिया है, ज्ञानाश्रयी। और एक कहा यह प्रेमाश्रयी शाखा है। क्या है? प्रेमाश्रयी, जो प्रेम का आश्रय लिया। एक ने ज्ञान के आधार पर, तर्क की कसौटी के आधार पर तमाम उलाहनाएँ दी हैं, और एक ने प्रेम के रूप में अपनाया है। इस ज्ञानाश्रयी शाखा को हम संत काव्य नाम दिए। क्या नाम दिए? संत काव्य। और इस प्रेमाश्रयी शाखा को हमने क्या नाम दिया? सूफी काव्य नाम दिया, सूफी काव्य। यहाँ पर मजे की बात यह है कि इस ज्ञानाश्रयी शाखा या संत काव्य की जो धारणा है, यहाँ पर इन्होंने जो सूक्ष्म अध्ययन किया है, आप देखिए कौन इसमें नहीं शामिल है। इसमें नामदेव आते हैं, क्यों ना हो, इसमें रैदास आते हैं। आपको इसी ज्ञानाश्रयी शाखा के अंतर्गत नामदेव आते हैं, आपको नामदेव आते हैं, रैदास आते हैं, कबीर आते हैं, नानक आते हैं, दादू आते हैं, अक्षर अनन्य आते हैं।
बाबा यहाँ सुंदरदास आपको दिखाई देते हैं, यहाँ पे मन रंगीन दिखाई देते हैं, यहीं पर जम्भनाथ दिखाई देते हैं, पर हरिदास दिखाई देते हैं, यहीं पर आपको मलूक दास दिखाई देते हैं। मलूक दास जो एक आप भी अगर जानते होंगे, आप भी सिर्फ मलूक दास का एक ही आप पंक्ति सुने होंगे, व्यक्ति को एक पॉइंट अमर कर देता है, एक क्लिक अमर कर देता है, वह मलूक दास है। कोई नहीं इनकी रचना जानता होगा। आप धर्मदास का हो सकता है नाम न सुने हो, आप रज्जब का हो सकता है नाम न सुने हो, आप अक्षर अनन्य का हो सकता है नाम न सुने हो, संत भीषण का हो सकता है नाम न सुने हो, हो सकता है न सुने हो, लेकिन मलूक दास का नाम सुने होंगे। आप सुंदरदास का नहीं नाम सुन सकते, सबसे विद्वान सुंदरदास, उसका नाम हो सकता है ना जाने हो, संत में सबसे विद्वान संत, लेकिन मलूक दास का नाम सुने होंगे। क्यों? क्योंकि इसने अमर पंक्ति लिख दिया, इसने इन्होंने अमर पंक्ति लिख दिया, अजगर करे न चाकरी पंछी करे न का, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। एक इस पंक्ति ने मलूक दास को आज तक अमर कर दिया। एक क्लिक आपको अमरत्व का बोध प्रदान कर देता है। अतः अवसर भी है, एक क्लिक जीवन का एक, यही TGT यही PGT जीवन बदल सकता है। अगर एक लाइन किसी को आज तक अमर बना सकती है तो यह एक नौकरी आपके पूरे परिवार को अमर कर सकती है, पूरे परिवार में स्वर्णाक्षर से लिख दिया जाएगा, आपके जीवन का उद्धार कर सकता है। इसको मत गवाइएगा। यह प्रेरणा देते हैं। हो सकता है, मैं मान सकता हूं कि कुछ परेशानियां हो सकती हैं, लेकिन परेशानियां हर समय लगी रहेंगी। कभी ऐसा नहीं, सब्बम दुखम बुद्ध ने कहा, सब हर समय हर स्थान पर दुख है। यह दुख में संसार में जन्म लेना ही दुख है। तो इस दुख में भी हम क्या करते हैं, सुख रहने का माध्यम खोजते हैं, और वह माध्यम आ गया है। चार साल बाद मिला है, और पुनः फिर अगर यह गया तो पुनः चार साल बाद ही यह आएगा। इतना जल्दी आने, चाहे ये गवर्नमेंट रिपीट करे या ना रिपीट करे, दूसरी गवर्नमेंट आएगी तभी भी चार साल लेगी, ये भी आएगी तभी भी चार साल लेगी, कोई भी आएगा, केवल वादे होती हैं।
आज तक का रिकॉर्ड रहा है कि कोई गवर्नमेंट दो वैकेंसी क्लियर नहीं कर पाई है, मात्र एक वैकेंसी TGT PGT का क्लियर की है। तो कैसे यह हो जाएगा? इसमें यह भी शामिल है। पाँच साल बीतने को जा रहा है, देखिए एक क्लियर, इनके कार्यकाल का पहली वैकेंसी क्लियर होगी, और वो भी इतना जल्द कि आप सोच भी नहीं सकते। समय बहुत कम है आपके पास। तो निश्चित तौर पे आप क्या करिए, अपनी सीट को सुरक्षित कराइए। तो आपके लिए, मैं ये नहीं कहता, आपकी ये तो सोच है, अच्छी चीज है कि आप जाँच परख कर कराइए, लेकिन जहाँ भी कराइए कराइए, और मेरे साथ अगर कराते हैं लग जाइए, क्योंकि यहाँ स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी पर हम काम करते हैं, हम उस विधा पर काम करते हैं, हम सिर्फ कथन की बात नहीं कर रहे हैं कि मैं बस वचन बोल दिया हो गया, यह वादा रहा, हम्म, यह वादा नहीं रहा, यह हकीकत है। अभी मेरे मात्र चार क्लास गए हैं अपने बैच में, जो आपका बैच स्टार्ट है, अभी कुछ नहीं हुआ है। आप जुड़ेंगे जुड़ेंगे तो वो तो चार मिलेगा ही मिलेगा मेरे साथ ही, क्योंकि अब मैं दो दिन के बाद पुनः टेस्ट की प्रक्रिया में आ जाऊँगा, और टेस्ट की प्रक्रिया में जब आऊँगा तो मेरे टेस्ट का लेवल कई तरीके से होता है। आपको निश्चित तौर पर देखिएगा कि आपको जो अभी जो एडमिशन ले लेगा उसको लगेगा कि पहले ही टेस्ट से लगेगा कि मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस आ गया कि परीक्षा जब मर्जी हो तब वो ले ले, और मैं ऐसे ही करूँगा। तो यहाँ पर मेरा सेंस ये है कि अगर एक पंक्ति आज तक अमर करा सकती है तो एक यह शिक्षक की नौकरी भी आपको मोक्ष दे सकती है, आपको उद्धार कर सकती है। एक कलंक जो है ये हटा, बेरोजगारी का जो बेउपसर्ग है इसमें इस बेउपसर्ग को हटा सकती है और ये कलंक हटा सकती है। तो जुड़िए, बिना लेट किए हुए जुड़िए। तो यहाँ ज्ञानाश्रय शाखा में इनकी लिस्ट आती है, तो वहीं पर प्रेमाश्रय शाखा, हालाँकि राम, राम कुमार वर्मा ने इसको प्रेम काव्य नाम दिया है, इसको प्रेम काव्य के नाम से, और इसको संत काव्य तो मैं लिखा ही, संत काव्य से अभिहित करते हैं, नमस्ते हैं। आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर प्रेमाश्रय यानी सूफी काव्य की विचारधारा में देखेंगे मुल्ला दाऊद पाएँगे आप, आप यहीं पे असाइयत को पाएँगे, आप कुशलाभ को पाएँगे, जायसी को पाएँगे, कुतुबन को पाएँगे, ईश्वर दास को पाएँगे, दामोदर कवि को पाएँगे, जटमल को पाएँगे, नंददास को पाएँगे, आलम को पाएँगे, नारायण दास को पाएँगे, उस्मान को पाएँगे, मोहम्मद को पाएँगे, शेख नबीब को पाएँगे, नूर मोहम्मद को पाएँगे, किसको कितने को बताऊँ, यहीं पर पाएँगे आप, सूफी काव्य धारा में पाएँगे और सबके बारे में हम बताएँगे।
सबके बारे में बताएँगे और याद कराएँगे आपको। आपको स्वयं ज़ुबान पर होगा कि कैसे याद है और कैसे आपको याद होगा, कैसे ज़ुबान पर इनकी रचनाएँ याद होगी। है क्या जी? इनके बारे में जानिए, इनके बारे में आप जानिए, इनकी रचनाएँ जानिए, काम समाप्त। और वो हमारी ज़िम्मेदारी है ना कि कैसे होगा। हाँ, लेकिन मेहनत आपको करनी है, चलना पड़ेगा, जितना मैं कहूँगा उतना करना पड़ेगा तो होगा, बैठ करके नहीं होगा। हमारे पास बटन दबाने की या मेरे पास ऐसी कोई कला नहीं है। मैं झूठ में बड़ा कम विश्वास रखता हूँ। हालाँकि मैं हंस, मैं ये नहीं कह सकता कि मैं राजा हरिश्चंद्र हूँ, लेकिन यह भी नहीं कह सकता मैं नटवर लाल हूँ। मैं आपका अगर मैं उस दर्द को समझ सकता हूँ। अभी मैं इस पर थोड़ा सा आपसे बात करूँ, मैं बाद में बात कर लूँगा। तो यहाँ पर निर्गुण भक्ति शाखा के अंतर्गत इन्होंने दो भागों में विभाजित किया और यहाँ पर सगुण भक्ति शाखा के अंतर्गत यहाँ पर भी दो भाग आते हैं। यानी निर्गुण और सगुण के अंतर्गत भी क्या आते हैं, दो भाग आते हैं। एक भाग जो होता है सगुण आते हैं, एक भाग यहाँ पर राम काव्य आते हैं, राम भक्ति शाखा, राम भक्ति शाखा आते हैं और दूसरा आते हैं कृष्ण भक्ति शाखा आते हैं, कृष्ण भक्ति शाखा इसमें आते हैं। राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति सगुण में, सगुण उपासक। आप जहाँ पर यहीं पर आप राम भक्ति शाखाओं को अगर देखेंगे तो आप यहीं पर रामानंद को पा जाएँगे, यहीं पर गोस्वामी जी के अपने बाबा को पा जाएँगे, यहीं पर आप अग्रदास को पा जाएँगे, यहीं पर आप केशवदास को पा जाएँगे, इसी में पा जाएँगे राम भक्ति शाखा में, यहाँ पर पाएँगे। आप जो है अगर कृष्ण भक्ति शाखा में जाएँगे तो सूरदास झंडा लहरा रहे हैं पूरा का पूरा, मीरा है, रसखान है, आपको गदाधर भट्ट अभी आ जाएँगे, यहीं पर नंददास आपको मिल जाएँगे, बहुत तमाम यहीं पर श्री भट्ट मिल जाएँगे आपको, तमाम ऐसे आपको यहाँ कृष्ण भक्ति शाखा में मिल जाएँगे, जो यहाँ की परंपरा कृष्ण भक्ति शाखा और राम भक्ति शाखा को लेकर के आगे बढ़ते हैं। इतने अगर सारे लोग शामिल हैं, सूर शामिल हैं, तुलसी शामिल हैं, रहीम शामिल हैं, केशव शामिल हैं, कबीर शामिल हैं, रैदास शामिल हैं, नानक शामिल हैं, गदाधर शामिल हैं, सुंदरदास हैं, अक्षर हैं, अनन्य, अक्षर अनन्य हैं, उस्मान हैं। अगर ये हैं तो क्यों ना हो भाई? क्यों भक्ति काल ना कहा जाए? अब किसको कहा जाएगा भक्ति काल? कहाँ पर इतने मिलेंगे? विद्वता की पराकाष्ठा, विद्वता की पराकाष्ठा, भक्ति की पराकाष्ठा यहाँ देखने को मिल रही है। चाहे वो संत काव्य में मिले या प्रेम काव्य में, सूफी काव्य मिले या सगुण में, सगुणोपासक में मिले, यहाँ मिल रहा है हमको। आपको मैं एक, मैं इसके पहले एक क्लास में बताया भी हूँगा, आपको संभवतः याद होगा, नहीं याद है? एक बार बाबा के पास, बाबा गोस्वामी जी के पास एक महिला जाती है, कहती है कि वह उसकी बच्ची के शादी के लिए कुछ उसको धन चाहिए। वो सोचती है कि बाबा के पास तो बड़ा नाम होता है, गोस्वामी जी का, गोस्वामी तुलसीदास का, कि बहुत अनन्य भक्त हैं, उनके पास जाती है, कुछ मिल जाता तो हमारा उद्धार हो जाता, हमारी लड़की का शादी हो जाता। तो ये तो सगुणोपासक परंपरा राम के पूजक, पैसे से क्या मतलब। लेकिन यह एक पंक्ति लिखते हैं, कहते हैं जा करके ये रहीम को दे देना। सोचिए, सगुणोपासक किसको भेज रहा है? रहीम के पास भेज रहा है। रहीम को जाकर के दे देना। और लिखते हैं, सुरतीय नरतीय नागती अस चाहत सब कोय। यही एक पंक्ति लिख करके भेज देते हैं कि जाओ और यह रहीम को दे देना और ये मेरी पंक्ति पहुँचा देना कि ये गोस्वामी, ये तुलसीदास ने दिया है। और तो वो समझती है, महिला समझती कि अब इनके पास आए इसके लिए तो ये जो है एक लाइन यही हमको थमा दिया कि अब जाओ, सुरतीय नरतीय नागतीय चाह सबको। फ़िलहाल वो, वो महिला गई और गई, वो रहीम, जब रहीम दास जी पढ़ते हैं तो बातें समझ जाते हैं और उसके, उसको जो है यथा उचित जितना भी होता है उसके खर्च के लिए सब कुछ कोष से दे देते हैं। और वहीं एक पंक्ति लिखते हैं, कहते हैं इसको जा करके अब बाबा को दे देना, अब गोस्वामी जी को दे देना। तो लिखते हैं गोस्वामी जी, लिखते हैं, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए। सुरती नरती नागती अस चाहत सब कोय, चाहे सुर हो चाहे असुर हो चाहे नाग हो चाहे किन्नर हो, वो क्या चाहते हैं, सभी लोग क्या चाहते हैं। गोस्वामी जी ने पूछा कि रहीम में बताइए सभी लोग क्या चाहते हैं।
रहीम दास जी कहते हैं, सभी लोग यही चाहते हैं, गोद लिए हुलसी फिरे। तुलसीदास की माता जी का नाम है। सभी लोग यही चाहते हैं बाबा कि गोद लिए हुलसी फिरे, तुलसी सो सुत हो, तुलसी सा सुत अगर मेरे पास आ गया, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए, यही चाहते हैं। तो परंपरा समृद्ध परंपराएँ थी। ये परंपराएँ जो है, ये भक्तिकाल की, भक्तिकाल की समृद्ध परंपराएँ हैं। यहाँ पर बात हो रही है। तो अब हम इसको भक्तिकाल नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? क्या सूक्ष्म अध्ययन है, क्या सूक्ष्म विश्लेषण है रामचंद्र शुक्ल का? तो ये जो है आपको यहाँ पर भक्तिकाल की विचारधारा मिलेगी, डिटेल पढ़ा जाएगा, मस्ती से पढ़ा जाएगा। इसके बाद आपको रीतिकाल आते हैं, आधुनिक काल आते हैं। रीतिकाल में मैं बात करूँगा कि कौन-कौन रीतिकाल को कितने भागों में विभाजित किया गया, फिर आधुनिक काल को कैसे भारतीय धीरे धीरे प्रगतिवाद प्रयोगवाद, छायावाद प्रगतिवाद प्रयोगवाद, नई कविता, समकालीन साठोत्तरी आदि मैं बात करूँगा, इसके बारे में बात करूँगा। लेकिन इसको आज भी आज नहीं। हां, आज इतना मैं जरूर कहूँगा कि समय नहीं है, न आपके पास है और न मेरे पास है। यह अगर इस समय आप, मैं जन्म से, मैं जन्मना शिक्षक हूँ, मैं पैदाइशी शिक्षक हूँ, टीचर हूँ, बना शिक्षक नहीं हूँ। मेरे पिताजी शिक्षक, मेरी माताजी शिक्षक, मेरे में वो गुण है। यूँ ही नहीं है कि बस मैं निकल दिया और हो गया। ये जन्मना मिला है मुझे, ये कला जन्मना है। टचिंग इज टीचिंग. मैंने जो भी बातें बताई, हो सकता है कि आप ना सुने हो, हो सकता है आप सुने भी हो, जितने भी नाम बोले हैं, लेकिन हमारा काम क्या है, सिस्टम बता देना। शिक्षक का काम होता है, शिक्षक का काम जो बड़ा दिखाई दे रहा है उसको छोटे में समाहित कर देना। यहाँ जब कृष्ण भक्ति शाखा में आएँगे, यहाँ कृष्ण ने छोटे में दिया है, अपने पूरे पृथ्वी को अपने मुख में दी, दिखा दिया है। जब हम ऊपर से देखेंगे ना, जब विषय को ऊपर से देखेंगे तो जाकर के रोशनी पड़ेगी। अभी हम विषय को कहां, और इसमें अन्य लोग आपको क्या कर दे रहे हैं, विषय को ऐसे देखो, नीचे से देखोगे एक छत का एक तल दिखाई देगा, ऊपर से देखोगे तो पूरा का पूरा एकदम टोटल घर दिखाई देगा, अन्य लोग भी दिखाई देंगे। ऊपर से देखने का प्रयास करिए। और ये कब होगा, जब आपके ग्रिप में आ जाएगा, पूरा आप जानते हैं, एनालिसिस जानते हैं।
तो जाकर के यह संभव है, वैसे संभव नहीं है। और यहाँ तो बस अपनी बाज़ार बनाने के लिए मार्केट खूब तेज तेज चिल्ला करके, मैंने देखा, मैं मैं भी ऐसा थोड़ी ना मैं नहीं देखता हूँ, मैं भी देखता हूँ कि कौन कौन से लोग क्या क्या यहाँ पर कित एडमिशन हटाओ जी। वो ये तो जब एक हुए तो दस होते, दस हुए सौ की इच्छा है, सौ पाकर भी संतोष नहीं, अब सहस्त्र हो तो अच्छा है। ये तो इसमें भी पेट नहीं भरा, लेकिन चीटिंग नहीं, धोखा नहीं, कमिटमेंट तो कमिटमेंट। चैप्टर पढ़ाया जाएगा, चैप्टर पे बात किया जाएगा, टेस्ट होगा तो टेस्ट होगा। ऐसा नहीं है, केवल कथन नहीं है कि आप और मेरे वीडियो पर मैं ये तो घमंड नहीं करता हूँ, लेकिन मैं भी मानव हूँ, हो सकता है कि मुझसे किसी बैच में गलतियाँ हुई हों, लेकिन जानते हुए मैं ऐसा नहीं। और अगर कमेंट आ जाता है तो उसको सुधारने का प्रयास भी करता हूँ। तत्काल में तो नहीं सुधर सकता, उस बैच में तो नहीं हो पाता है, लेकिन निश्चित तौर पे मैं उसको सुधार करके पुनः उसको भेजने का प्रयास करता हूँ। प्रयास रहता है, मेरा अपना ये प्रयास होता है। मैं तो नहीं कहता हूँ कि मेरे जितने भी आप लोग जितने भी ये वीडियो देख रहे होंगे सभी लोग मुझे लाइक करेंगे, ऐसा नहीं है। हो सकता है ये तो अपनी अपनी स्वतंत्रता है, विचारधाराएँ हैं, तो आपकी इच्छा है। लेकिन ये तो ज़रूर है कि जो पढ़ा है वो संतुष्ट हुआ है, ये रिकॉर्ड रहा है। आप मेरे कमेंट में कभी आप गलत कमेंट मेरे, आप अगर मेरे छात्र हैं, सबसे जो पढ़ाए हुए छात्र हैं वो कमेंट करते हैं। आप जब नहीं कुछ खरा उतरते हैं तो आपकी अभिव्यक्ति है और अभिव्यक्ति को बाहर आना भी चाहिए। अगर आप मुझसे कह रहे हैं मैं नहीं सुन रहा हूँ तो व्यक्ति को अभिव्यक्ति कीजिए, सुन ले रहा हूँ तो मत करिए। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन मैं बस इतना चाहूँगा, समय बहुत कम है और जो भी डिसीजन लेना हो वह एक अस्थाई, जैसे ब्रांडेड पहनते हैं ना, ब्रांडेड कपड़ा, ब्रांडेड शर्ट पहनते हैं, ब्रांडेड पैंट पहनते हैं, कहते हैं ना ब्रांडेड, तो ब्रांडेड के साथ जुड़ेंगे तो उसमें मानक रहता है, उस मानक से वो नीचे नहीं आता है।
उस पर बात करिए और निश्चित तौर पे आप जुड़िए, बिना सोचे समझे जुड़िए, आपको एक बेहतर चीजें मिलेंगी। ये मैं बस सिर्फ कहा, आप मेरे कुछ वीडियो पड़े हैं उनको भी पहले देख लीजिएगा, दो एक दिन में देख लीजिए और जल्द से जल्द ये प्रक्रिया प्रारंभ कर दीजिए, क्योंकि समय नहीं बचा है। ये मान कर चलिए, अभी मैं 100% तो ये नहीं कह सकता हूं, ना कोई ऐसा नोटिफिकेशन या कुछ भी आया है, लेकिन ये जो प्लानिंग हो रही है वह मार्च के लास्ट और अप्रैल में हो रही है। मार्च के लास्ट में और अप्रैल में हो रही है कि एग्जाम करा लिया जाए, इसको टारगेट रखकर चलिए। क्यों आप बहकाव में आकर के मई जून जुलाई कर रहे हैं? हम मान लेते हैं कि मई जून में हो सकता है, हम मान सकते हैं, लेकिन हम क्यों इतना, अगर इस पर हम अचीव कर लें और इसमें हम पुनः एक होल सिलेबस को पूरा एक ही बार में नचाते हुए चलें तो मजा आ जाएगा, उसकी कुछ और बात होगी। तो अपने टारगेट को अचीव करिए, आप भी अपने पर लगिए, और हम तो इसमें प्रयास, इसमें काम कर ही रहे हैं और बेहतर काम कर रहे हैं, बेहतर रिजल्ट मेरे साथ आपको मिलेगा। आपको निश्चित तौर पे निराश नहीं होना पड़ेगा। बस मैं इतना ही कह सकता हूं, इससे अधिक मैं कुछ नहीं कह सकता हूं। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। फिर हमारी मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोगों को, जितने भी हमारे, अ, हृदयाकांक्षी हैं, सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं और दिल से आशीर्वाद। जय हिंद।